चुनाव न लड़ने के सुषमा स्वराज के फैसले के बाद से इस बात को लेकर अटकलें लगाई जा रही थी कि विदेश मंत्री की कुर्सी किसको दी जाएगी। शपथ ग्रहण के दिन एकाएक जिस तरह से एस जयशंकर का नाम सामने आया, उसने इस बात पर मोहर लगा दी कि पूर्व आईएफएस रहे एस जयशंकर ही देश के अगले विदेश मंत्री होंगे। सतहत्तर बैच के पूर्व विदेश सचिव एस जयशंकर के बारे में कहा जाता है कि उन्हें पूर्व पीएम मनमोहन सिंह भी खासा पसंद करते थे और उन्हें अपनी सरकार में विदेश सचिव बनाना चाहते थे, लेकिन वरिष्ठता क्रम में सुजाता सिंह ऊपर थी, इसलिए उन्हें कुर्सी दी गई। बिना किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड के जिस तरह जयशंकर को ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, ज़ाहिर है ये उन पर पीएम नरेंद्र मोदी के भरोसे पर ही मोहर लगाती है।
नरेंद्र मोदी जी की पसंद उनके सिलेक्शन पे इसलिए हमको विश्वास है कि उनको पता है कि कौन सा काम कैसे किससे कहाँ कराना है।
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने बहुत सोच समझ के फैसला लिया होगा, तो उनके हर फैसले के अंदर कोई ना कोई अच्छाई होती है।
एस जयशंकर जनवरी 2015 से लेकर 2018 तक बतौर विदेश सचिव के तौर पर काम कर चुके हैं। अमेरिका के साथ परमाणु समझौता हो या फिर चीन के साथ डोकलाम विवाद, दोनों ही मामलों को जयशंकर ने बेहतर तरीके से सुलझाया। एस जयशंकर के पास विदेश विभाग का लंबा चौड़ा अनुभव है, लेकिन उनके सामने चुनौतियाँ भी कम नहीं। शंघाई सहयोग संगठन और ब्रिक्स जैसे प्लेटफॉर्म पर भारत के प्रभाव को बढ़ाना होगा। अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान और यूरोपीय यूनियन के देशों के साथ संबंधों को और मज़बूत करना होगा। जयशंकर उन राजनयिकों में से हैं जिन्हें चीन, अमेरिका और रूस तीनों ही मुल्कों में काम करने का अनुभव है। चीन के साथ तिहत्तर दिन तक चले डोकलाम विवाद को सुलझाने में भी जयशंकर का अहम रोल था। इससे पहले 2010 में चीन की ओर से जम्मू कश्मीर के लोगों को स्टेपल वीज़ा दिया जाता था। इस पॉलिसी को बदलवाने में भी जयशंकर का अहम रोल रहा। Bureau report, Swaraj express.